Hi friends, great morning, hope everyone is good and fine. आप सब अच्छे से होंगे, बढ़िया से कर रहे होंगे फ्रेंड्स। ये वीक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए analysis बहुत अच्छे से ध्यान रखना। आज का फ्रेंड्स एक दिन जो हमारा रहा वो बहुत अच्छा रहा। आज के दिन जिन लोगों ने analysis हमारी देखी थी, जिन लोगों ने उन लोगों ने प्रॉफिट भी किया। साथ में फ्रेंड्स अगर कोई हमारे साथ ट्रेड करना चाहता है तो मेरे को डीएम करे, मैं टेलीग्राम पे आपको अपने आप ब्रोकर का लिंक दे दूंगा जो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। जो आप अगर ओपन करते हो तो जो भी मैं ट्रेड लेता हूं मैं उसी टाइम पे आपको भी अलर्ट करता रहूँगा। अब पहले फ्रेंड्स हम देखते हैं, हमने एक सौ बीस तीस पिप्स ईजिली कैप्चर किए थे, उससे ज़्यादा, लेकिन वो कैसे किए वो मैं समझाता हूँ। फ्रेंड्स मैंने आपको एक analysis दी थी, ये एक लेवल दिया था सताईस अठतीस वाला कि अगर मार्केट यहाँ से नीचे आती है तो आपने ट्रेड लेना है, जो कि एक ट्रेड यहाँ से छोटा सा बनता था। दूसरा मैंने कहा था कि जो प्रीवियस डे का है उसके फिफ्टी परसेंट पे, यहाँ पे मैंने बोला था कि अगर मार्केट ऐसे करके नीचे आती है या ऐसे करके मार्केट नीचे आती है तो आपने आना। यहाँ पे देखो फिफ्टी परसेंट के लेवल पे आया, रिजेक्शन दिया, रिजेक्शन देने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सताईस छता सैंतालीस अड़तालीस से फ्रेंड्स आप देखोगे तो सताईस चौंतीस तक आ गए, जो कि एक सौ दस एक सौ बीस तीस पिप्स आराम ईजिली से हमने कैप्चर किए, जो बिना रिस्क के किए फ्रेंड्स। इनमें कोई रिस्क नहीं था। अगर इनमें कोई रिस्क होता तो मैं आपको बोल देता कि यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना है। और दूसरा फ्रेंड डेली बाइस का ये कहना है, मैं सिर्फ मार्केट की डायरेक्शन बताता हूँ, मार्केट कहाँ जाना है। तो ये चीज़ ध्यान रहे कि आज का जो मार्केट था वो सेलिंग में ही था, तो हमने सिर्फ सेलिंग का ही अटैम्प्ट किया। आप पूरे डे में देखो फ्रेंड्स, यहाँ से पूरा डे स्टार्ट हुआ है, यहाँ से सबसे ज़्यादा मूव अगर मैं इसका दिखाऊँ तो देखो यहाँ, फिर नीचे, फिर यहाँ, फिर नीचे। अब अगर मूव में ज़्यादा दिखाऊँ तो टॉप टू बॉटम सबसे ज़्यादा प्रीवियस देखो, इसका हाई ये था, इसका ज़्यादा ज़्यादा लो कौन सा था, ये वाला। अब देखो सबसे ज़्यादा मूव ये वाला हमें मिला। ये मूव डेली बाइज का था, जो मैंने आपको बोला था कि आज हम सेलिंग साइड जाएंगे, ऐसे करके आपको जाएंगे। अब फ्रेंड्स हम देख लेते हैं मार्केट का क्या रहने वाला है। अब फ्रेंड्स आज जो मार्केट रहने वाली है वो मार्केट बाइंग में रहने वाली है। सबसे पहले मैं लो फ्रेंड्स ये मार्क कर देता हूँ। अब ये लो जैसे ही फ्रेंड्स ये वाला अभी आपने कैसे एंट्री बनाना है और कहाँ से बनाना है, जब फ्रेंड्स मार्केट जहाँ पे ओपन होगी कल सुबह, जहाँ पे मार्केट आज जहाँ पे ओपन होती है, मैं अभी बारह बजे ये एक बजे की ये वीडियो बना रहा हूँ, ध्यान से सुना। अगर ये मार्केट यहाँ पे क्लोज हो जाती है, अगर इसके नीचे इस लेवल पे मार्केट आके क्लोज हो जाती है तो then we will looking for sell. और सेल कहाँ से देखेंगे हम, प्रीवियस डे का जो ये हाई था इसके फिफ्टी परसेंट पे एक अगर ऐसा रिजेक्शन हमें देखने को मिला या सेलिंग साइड कंफर्मेशन मिला, जैसे यहाँ पे मिला था हमें कंफर्मेशन कि हाँ भाई अब आप सेल साइड जा सकते हो, तो उस टाइम हम सेल साइड जाएंगे with fair value gap, order block, वो सारी चीज़ें आपने खुद से देखनी है। वो चीज़ें सिर्फ उनको मिलेगी जो एक्सनेस में अपना अकाउंट खोलेंगे, उनको मैं पर्सनली अपने ट्रेड्स दूंगा जो मैं खुद लेता हूँ।
अभी फ्रेंड्स आपने कहाँ कहाँ से एंट्री बनानी है ध्यान से सुनना। एक तो डे हाई पे यहाँ पे, दूसरा अगर इसके हाई पे अगर यहाँ पे फिफ्टी परसेंट जो आता है फिफ्टी परसेंट पे आपने बनाना है। अगर ये मार्केट यहाँ पे ओपन हो, यहाँ पे क्लोज हो जाती है, अगर फ्रेंड्स ये सताईस तीस पे अगर मार्केट क्लोज हो जाती है सताईस तीस पे, तब हम सेल साइड जाने वाले हैं। लेकिन अगर सताईस तीस से ऊपर मार्केट ये क्लोज होती है तो then we will looking for buy. उसके बाद फ्रेंड्स आपने क्या करना है, यहाँ पे हम बाई की तरफ जाएंगे। एक सेम एक हमारा बाइंग की तरफ एक ही रहेगा फ्रेंड्स, जो कि बाइंग की तरफ अगर हम बात करें तो बाइंग सिर्फ हम यहीं से उठाएंगे, नीचे से हम फ्रेंड्स कहीं से भी बाइंग नहीं उठाने वाले हैं। अगर ये वाला एसएल यहाँ पे आता है, मार्केट ऐसे आती है और ऐसे करके इस लेवल से ऊपर चले जाए तो यहाँ से हम बाय का ट्रेड बनाएंगे। अगर कल फ्रेंड्स मार्केट यहाँ पे ध्यान से एक चीज़ का ध्यान रखना, मार्केट अगर यहाँ पे क्लोज होती है, कहाँ तीस से ऊपर क्लोज होती है, तो फिर उसके बाद फ्रेंड्स हमने मार्केट में बाइंग साइड जाना है। अगर यहाँ पे सताईस तीस पे यहाँ पे आके क्लोज हो जाती है तो फिर हमने फ्रेंड्स कहाँ पे जाना है, फिर हमने सेल साइड जाना है। मार्केट यहाँ पे क्लोज होती है फिर हम बाई साइड, और बाई साइड कहाँ कहाँ पे फ्रेंड्स हमने लेना है, बाई साइड मैंने आपको बता दिया। बाई साइड अगर यहाँ पे मार्केट क्लोज हो जाती है तो फिर हमने यहाँ से बाइंग की तरफ उठाना है, लेकिन अगर मार्केट नीचे क्लोज हो जाती है तो फिर हम सेलिंग एक फिफ्टी परसेंट पे, एक इसके हाई पे या तो इसके लो पे देखेंगे। अगर फ्रेंड्स मार्केट यहीं पे बंद हो जाती है तो सिर्फ सेल साइड का ही आपने, अगर मार्केट यहाँ पे हो जाती है फ्रेंड्स क्लोज तो फिर हमने कौन सी वाली साइड जाना है मैंने आपको बता दिया। अब फ्रेंड्स कोई भी गलत ट्रेड ना लें, अगर यहाँ पे क्लोज हो जाती है तो हम बाय साइड का ही रखेंगे ट्रेड, तो फिर हम यहाँ से एंट्री बनाएंगे। इस लेवल के अंदर कहीं पे भी मार्केट अगर बंद हो जाती है तो हम बाय साइड जाएंगे। अगर इस लेवल से नीचे, ये लाइन से नीचे अगर हो जाती है तो हम सेल साइड का ट्रेड बनाएंगे। बहुत अच्छे से ट्रेड फ्रेंड्स प्लान करना। अभी क्या होगा, मार्केट मान के चलो यहाँ पे बंद हो गई और कल सुबह आते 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 मार्केट यहाँ पे भी आई, तब भी हमने ट्रेड नहीं लेना है, हम ट्रेड यहाँ से ही उठाएंगे क्योंकि मार्केट सबसे ज़्यादा मुंह ऊपर देने वाली है। और हो क्या रहा है फ्रेंड्स, सुबह से अगर कोई ट्रेड करता है, सुबह अगर कोई छः बजे भी उठता है तो ट्रेड करता है। जैसे आप ये देखो अभी फ्रेंड्स, अगर मैं यहाँ पे आपको इंडिकेटर का अगर मैं यूज़ करूँ, यहाँ पे सेशन इंडिकेटर का फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा, ध्यान से देखना आप, एक चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। ये जो मूव हमें देखने को मिला ये लंदन और उसके ओवरलैप में मिला, और ये कितने बजे मिला फ्रेंड्स, शाम को उन्नीस तीस पे। उन्नीस तीस पे फ्रेंड्स अगर आप देखोगे शाम के पाँच छः बजे के बाद ही है ये, कम से कम पाँच छः बजे के नियर समझो। अभी उसके बाद सुबह से जो बैठे हुए हैं सेलिंग में, सिर्फ एक ट्रेड उनने अटैम्प्ट किया था। कहाँ से? वो भी ट्रेड यहाँ से कहीं उनने अटैम्प्ट किया, जो मैंने आपको लेवल बताया था, यहाँ से जो उनने अटैम्प्ट किया था, इस वाले लेवल से जो एक सताईस अठतीस का एक लेवल बताया था मैंने, ये वाला लेवल, और इस वाले लेवल से उन लोगों ने सिर्फ ये एक ट्रेड अटैम्प्ट किया है फ्रेंड्स, सिर्फ एक। और उसके बाद दूसरा ट्रेड उनने यहाँ से अटैम्प्ट किया और सबसे ज़्यादा प्रॉफिट लेके निकल गए। लेकिन सुबह से शाम तक बैठे हुए थे। पेशेंस रखना पड़ता है फ्रेंड्स trading के लिए, आपको बैठना पड़ता है trading के लिए, और trading के लिए जब तक आप पेशेंस नहीं रखोगे तब तक कुछ नहीं होने वाला है। तो फ्रेंड्स कल हम देखेंगे अगर मार्केट फिर यहाँ पे क्लोज हो जाती है तो हम उसी तरीके के अकॉर्डिंगली बनाएंगे।
अब फ्रेंड्स यहाँ पे डी एक्स वाई की बात करो तो डी एक्स वाई ये देखो अभी अपना फेयर वैल्यू गैप भी फिल नहीं किया है, लेकिन अगर आप डी एक्स वाई में भी करते हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ध्यान रखना ये दोनों साथ में ही चलते हैं। अब फ्रेंड्स अगर हम इसकी बात करेंगे डी एक्स वाई की, तो डी एक्स वाई का फ्रेंड्स कौन सी वाली साइड जाना है, इसका अभी डेली बाइस जो है वो डेली बाइस कंफर्म भी नहीं है। अगर हम तीस मिनट में भी देखें तो तीस मिनट में भी कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन हो सकता है कल जो इसने ये अपना फेयर वैल्यू गैप ये डाला है ये ये आके फिल कर ले, तो हमने उसकी तरफ नहीं जाना है। तो अगर आप यहाँ पे जाओगे, अगर आप यहाँ पे बीटीसी का फ्रेंड्स देखोगे तो बीटीसी में बीटीसी में फ्रेंड्स कल का जो ट्रेड रहेगा, अगर मार्केट यहाँ पे क्लोज हो जाती है तो हम देख रहे हैं बेरिश है और यहाँ से बुलिश होने के चांसेस हैं, तो यहाँ पे आप बाई साइड का बना सकते हो। बाकी फ्रेंड्स xauusd की हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि हमारा मेन फोकस जो है वो मेन फोकस हमारा gold पे ही रहेगा। अगर हम gold पे सबसे ज़्यादा ट्रेड करते हैं तो gold पे सबसे अच्छा है। तो फ्रेंड्स gold में अकॉर्डिंगली आप प्लान बनाओ और अच्छे से फ्रेंड्स अर्निंग करो। Thank you friends.